दोस्तों इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हो, जितना कमेंट कर सकते हो, जितना लाइक कर सकते हो, उतना प्लीज करो। जितने ग्रुप्स होंगे वहां तक पहुंचा दो, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके एग्जाम से पहले बहुत सारे वन शॉट वीडियोस आपको प्रोवाइड करूंगा। और मेरे वन शॉट वीडियोस दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव आपको रहेंगे। ऐसा नहीं कि बस मैंने वन शॉट वीडियोस लिख दिया और ये मैं बोलूंगा कि भाई ये वन शॉट वीडियोस है। आप पूरा का पूरा वीडियोस देखना, आप देखना पूरे के पूरे टॉपिक्स आपके कवर हो जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। ऑलरेडी मैंने laplace transform के ऊपर दोस्तों टोटल सिक्स लेक्चर्स बना दिए। अगर आपने उस लेक्चर्स को अगर नहीं देखा है तो आप देख सकते हो, और वहां से इसके बाद अगर आपको क्विक रिवीजन करना है तो आप वन शॉट वीडियो से कर सकते हो। चलो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं, कम टाइम में बहुत सारी चीजों को हम कवर करेंगे। तो दोस्तों सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पे क्या है दोस्तों, आपका डेफिनेशन। तो लैप्लास कभी भी आप स्टार्ट करते हो तो आपको उसका बेसिक डेफिनेशन वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए, zero to infinity e raise to minus s t f of t d t. तो इसको हम दोस्तों किसमें लिख देंगे, इसी को हम लिख सकते हैं लैप्लास ऑफ, यहाँ पे जो अगर आता है यहाँ पे क्या है दोस्तों एफ ऑफ टी। तो ये जो बेसिक फॉर्मूला है दोस्तों ये बस आपको पता होना चाहिए, बेसिक डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे ये वन शॉट वीडियो है तो मैं उतनी चीजें बताऊंगा जितनी आपको रिक्वायरमेंट है। देखो यहाँ पे मैंने सभी फॉर्मूलेज नहीं लिखे हैं, जो फॉर्मूले की सच में रिक्वायरमेंट है वही मैंने लिखा है दोस्तों। जैसे लैप्लास ऑफ वन है तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, one by s. Laplace of e raise to a t, e raise to minus a t बहुत ही सिंपल है, वन अपॉन एस। यहाँ पे ए है तो दोस्तों यहाँ पे माइनस ए आएगा, यहाँ पे अगर दोस्तों माइनस ए है तो यहाँ पे क्या आएगा, प्लस ए आएगा। अगर समझो दोस्तों साइन ए टी और कॉस ए टी है तो बहुत सिंपल है। मैंने आपको जो ब्रीफ वीडियो पढ़ाया था वहां पे ही मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे क्या है दोस्तों, सिस्टम है। जब बिग बॉस चल रहा था उसी टाइम पे मैंने जो लैप्लास के लेक्चर्स अपलोड किए थे तो उस टाइम पे बिग बॉस ओटीटी वाला चल रहा था। अभी बिग बॉस जो है दोस्तों ओटीटी वाला नहीं चल रहा है, तो उस टाइम पे सिस्टम किसके ऊपर भारी चल रहा था दोस्तों, अविनाश के ऊपर। तो मैंने बोला था यहाँ पे एस है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ए, अविनाश आएगा। और यहाँ पे नीचे तो सेम है एस स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ए स्क्वायर। सेम यहाँ पे भी क्या है दोस्तों, एस स्क्वायर, और यहाँ पे भी क्या है, ए स्क्वायर है। कॉस है तो उसके लास्ट में एस आता है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एस। इस तरह से मैंने बहुत ही सिंपल ट्रिक के साथ बताया था। ये देखो ये दोनों के फॉर्मूले सेम है, सेम टू सेम फॉर्मूलेज, वही फॉर्मूलेज आपको यहाँ पे लिखने हैं जो आप यहाँ पे लिख रहे हो। देखो यहाँ पे एस है, यहाँ पे एस स्क्वायर, यहाँ पे ए स्क्वायर। हाँ बस यहाँ पे ये जो प्लस है ना दोस्तों, इसे आपको क्या कर देना है, माइनस कर देना है। यहाँ पे भी सेम ये फॉर्मूला है, एस है, यहाँ पे एस स्क्वायर है, यहाँ पे ए स्क्वायर है, यहाँ पे आपको क्या कर देना है, माइनस। और दोस्तों इसके लिए दो फॉर्मूलेज हैं, बट यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, क्योंकि ये वन शॉट वीडियो वही मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप n factorial upon s n plus one, ये वाला फॉर्मूला बस याद रखना, आपका काम हो जाएगा। तो लगभग आपको लैप्लास के लिए इतनी चीजें पता होनी चाहिए। साथ में दोस्तों देखो, साथ में आपको ये बेसिक फॉर्मूलेस पता होने चाहिए। जैसे कि अगर साइन स्क्वायर थीटा कहीं पे है तो आप इसे लिख सकते हो one minus cos two theta upon two, इसे आप लिख सकते हो one plus cos two theta upon two. देखो अगर कॉस है तो प्लस में लिखो, साइन है तो माइनस में। ये देखो ये वाला ही फॉर्मूला बहुत ईजी है, वन बाय फोर, और यहाँ पे भी दोस्तों वन बाय फोर।
यहाँ पे दोस्तों देखो थ्री आएगा, थ्री साइन थीटा, और यहाँ पे दोस्तों थ्री जो है वो अंदर आएगा, और अगर साइन है तो माइनस आएगा। सेम यहाँ पे देखो थ्री कॉस थीटा, और अभी थ्री कहाँ पे आएगा दोस्तों, अंदर आएगा, और सेम अगर कॉस है तो प्लस आएगा। देखो बहुत ही सिंपल है, मैंने बोला ना ये वन शॉट वीडियो आपको इतना पावरफुल मिलेगा, पूरे यूट्यूब का सबसे बेस्ट वीडियो मिलेगा। आप अगर बहुत सारे वन शॉट वीडियोस देखोगे तो पता चला कि वो बस फॉर्मूलेज एक्सप्लेन हो जाएंगे, हो सकता है कि वो बेसिक चीज़ें एक दो बता दे, पर मेरे फॉर मेरे वन शॉट वीडियोस को आप पूरा एंड तक देखना देखना मज़ा आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखो ये साइन एच एक्स है, तो यहाँ पे दोस्तों आप क्या करोगे, e raise to x, e raise to minus x, यहाँ पे जो टर्म है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू, यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों e raise to x, e raise to minus x upon यहाँ पे टू, कॉस है तो प्लस, साइन है तो माइनस। बस इतनी बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। अगर इतनी बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट हो जाती है, इतने फॉर्मूलेस आपके पूरे के पूरे हो जाते हैं, तो आप बहुत अच्छे से चीज़ों को कवर कर लोगे। अब यहाँ पे वीडियोस को आप रोक दो, पहले पूरे फॉर्मूलेस को दिमाग पे बिठा लो, देन आप क्वेश्चन पे आ जाओ। चलो अब हम क्वेश्चन भी सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक बेसिक लैपलास का क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं कि बेसिक क्वेश्चन हमें सॉल्व करने आता है कि नहीं आता है, देन उसके अकॉर्डिंग हम आगे की चीज़ों को कवर करेंगे। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से अगर आप देखते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देखो यहाँ पे हमें क्या बोला है, फाइंड द laplace transform. यहाँ पे हमें कुछ दिया है तो पहले आप इसे लैपलास के सिंबल में लिख दो फोर टी स्क्वायर, यहाँ पे क्या है दोस्तों साइन थ्री टी, और यहाँ पे क्या है दोस्तों e raise to two t, हमने लिख दिया। देन आपको क्या करना है दोस्तों, इसके बाद बहुत ही आसानी से देखो, अगर आपके एग्जाम में कुछ घंटे अगर बाकी है तो भी आप बहुत अच्छे से चीज़ों को कवर कर सकते हो इस वीडियो से। देखो ये फोर, देखो मैं ऐसे लिख रहा हूँ, लैपलास सभी को दे दो। देखो फोर टी स्क्वायर को हमने लैपलास दे दिया, यहाँ पे लैपलास हमने दोस्तों साइन थ्री टी को दे दिया, यहाँ पे लैपलास हमने दोस्तों e raise to two t को दे दिया। अब अगर आप फाइनली अगर सॉल्व कर रहे हो तो ये फोर कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा, तो लैपलास ऑफ यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों टी स्क्वायर। यहाँ पे अभी मैं सेम रख रहा हूँ, इसके बाद वाले स्टेप में मैं लैपलास यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों सॉल्व करूँगा। अब यहाँ पे अगर आपको लैपलास के बेसिक फॉर्मूले आते होंगे तो आप चीज़ों को बहुत जल्दी कवर कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो दोस्तों ये फोर है, यहाँ पे देखो लैपलास ऑफ यहाँ पे क्या दिख रहा है दोस्तों टी स्क्वायर, मतलब यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, टी रेस टू एन वाला लैपलास का फॉर्मूला। क्या था फॉर्मूला दोस्तों, एन फैक्टोरियल अपॉन यहाँ पे क्या था s raise to n plus one. तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा एन फैक्टोरियल मतलब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू फैक्टोरियल, और यहाँ पे s raise to two plus one मतलब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री। अगर आप इसका लैपलास निकालते हो तो मैंने बोला है कि एस मतलब सिस्टम, सिस्टम किस पे भारी था, अविनाश पे, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों अविनाश मतलब ए, यहाँ पे ए का वैल्यू कितना है दोस्तों थ्री, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस स्क्वायर, और नीचे क्या आता है दोस्तों plus a square, a square मतलब थ्री का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों नाइन। अगर आप इसे सॉल्व कर रहे हो तो दोस्तों इसका फॉर्मूला तो बहुत ईजी था, वन अपॉन एस, यहाँ पे प्लस टू है तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस टू, हो गया सॉल्व। तो देखो बहुत ही ईजी है, बस आपको समझना है। आप देखो यहाँ पे इसके बाद अब हम टाइप पे आ रहे हैं, टाइप वाइज अगर हम चीज़ों को कवर करें तो दोस्तों आ, देखो सबसे पहले हाँ, चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ है जो हमने पढ़ा था। अगर आप मेरे ब्रीफ वीडियो से चीज़ों को कवर करना चाहते हो तो वहाँ से भी आप कवर कर सकते हो, वहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को कवर किया है। ये भाई वन शॉट वीडियोज़ है तो उसके हिसाब से मुझे चलना होगा। तो देखो यहाँ पे अगर हमें ये तो हमें बेसिक फॉर्म पता है कि Laplace of f of t which is equal to क्या होता है दोस्तों, फाइव एस होता है। तो यहाँ पे देखो अगर ये क्या चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी क्या बोलता है कि लेफ्ट ऑफ, अगर समझो यहाँ पे एफ ऑफ टी था ना, यहाँ पे क्या था दोस्तों एफ ऑफ टी, पर अगर टी के आगे समझो अगर ए आ जाता है, कोई नंबर्स आ जाता है, तो उसे हम क्या करते हैं चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी वहां पे अप्लाई करेंगे। तो हम क्या करेंगे पहले वन अपॉन ए मतलब जो नंबर्स है, जैसे यहाँ पे टू है तो हम वन अपॉन टू लिखेंगे फाइव। ये जो एस के फॉर्म में जो भी हमें आंसर्स मिला है उसमें सभी जगह पे मुझे क्या करना है एस की जगह, जैसे यहाँ पे वन अपॉन एस है तो मैं क्या करूंगा एस को किससे डिवाइड करूंगा, टू से डिवाइड करूंगा। एग्जाम्पल टेंशन मत लो, यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहा हूँ। जैसे देखो यहाँ पे एफ ऑफ टी का आंसर ये है, ये हमारा क्या है दोस्तों एफ ऑफ टी का आंसर है। और इन्होंने हमें क्या बोला है, find f of two t बोला है, मतलब ये टी के आगे टू मल्टीप्लाई कर दिया, करना कुछ नहीं है, सेम ये वाला रूल अप्लाई कर दो और बस आगे क्या करो वन अपॉन ए है तो आप आगे क्या लगोगे वन अपॉन ए मतलब ए मतलब यहाँ पे क्या है टू है, तो वन अपॉन टू ले लिया। अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखो जहां जहां पे एस दिख रहा है सभी को किससे डिवाइड करो, देखो एस डिवाइड बाय ए मतलब सभी को टू से डिवाइड करो। अब यहाँ पे एस है, देखो ये जो टू है उसको वैसे ही रखो, ये टू है उसको वैसे ही रखा, एस दिख रहा है एस को हमने किससे डिवाइड किया टू से। फिर दोस्तों यहाँ पे फिर से नीचे एस है तो उसको भी हमने टू से डिवाइड किया और होल स्क्वायर और प्लस फोर। बाकी आप सिंप्लीफिकेशन आप कर लेना, बस मैं इस प्रॉपर्टी का मतलब मैंने आपको समझा दिया है। अब दोस्तों इसके बाद ये इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, इसके बाद फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और इसके ऊपर एक आध क्वेश्चन तो आपको दिखाई देगा। और पूरा का पूरा पूरा का पूरा एम थ्री से रिलेटेड मैंने प्लेलिस्ट अगर आप जाके चेक करोगे तो पूरे के पूरे लेक्चर्स हमारे दोस्तों अपलोड है। साथ में दोस्तों अगर आप देखोगे डिस्ट्रिक्ट स्ट्रक्चर और ग्राफ थियरी वाला जो लेक्चर है वो भी पूरे के पूरे लेक्चर्स अपलोड है। तो अगर आप पूरे लेक्चर्स अगर देख लोगे, दो दिन अगर बैठोगे तो पूरा का पूरा आप प्रिपरेशन कवर कर सकते हो। बट लास्ट टाइम पे अगर आपका एग्जाम कल सुबह है या अभी अभी से दो तीन घंटे बाकी है तो आपके लिए वीडियोस बहुत हेल्पफुल होगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखो ये बेसिक फॉर्म आपको पता है, तो फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम मतलब जहां पे भी ई रेस टू समथिंग अगर मल्टीप्लाई होगा तो समझ जाना फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई होगा। जैसे यहाँ पे e raise to a t multiply, यहाँ पे ई रेस टू ए टी। अब देखो दोस्तों ये सेम है एफ ऑफ टी, बस उसके आगे e raise to minus a t multiply है, तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, देखो ये सेम है फाइव एस सेम है, बस एस के प्लेस पे क्या हो जाएगा पता है, यहाँ पे माइनस ए है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस ए। और अगर दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे ए है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों एस, ए का अपोजिट क्या होता है माइनस ए। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से ये चीजें आपकी यहाँ पे क्या हो गई दोस्तों कवर हो गई। अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए लाया है, किस तरह से आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, पूरा का पूरा हेल्प करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो दोस्तों इस तरह से, अब देखो यहाँ पे कैसे आपको समझेगा कि ये सर ये फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम का क्वेश्चन है, भाई ई रेस टू समथिंग यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, तो समझ जाना फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम का क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ई रेस टू के अलावा जो वाला पार्ट है पहले आप उसका लैपलास निकालो। तो देखो देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, लैपलास ऑफ पहले मैं क्या ले रहा हूँ दोस्तों, साइन क्यूब टी, मैं इसका लैपलास निकाल रहा हूँ। अब देखो दोस्तों ये फॉर्मूला है, फॉर्मूला इसलिए मैंने पहले ही आपको स्टार्टिंग में क्यूब वाले फॉर्मूले समझा दिए। क्या था फॉर्मूले दोस्तों, one upon four three sine theta, मतलब यहाँ पे टी है, माइनस आएगा साइन के फॉर्मूले में, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन थ्री टी। मतलब अगर आप मेरे लेक्चर्स को देख रहे हो ना तो आपको कुछ भी करने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स की जरूरत नहीं है। अब देखो दोस्तों ये वन बाय फोर बाहर आ जाएगा, यहाँ पे लैपलास हो जाएगा, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री है, यहाँ पे क्या है दोस्तों साइन टी है, यहाँ पे क्या है दोस्तों साइन थ्री टी है, और ये देखो वन बाय फोर हमने बाहर ले लिया कांस्टेंट। अब दोस्तों देखो ये वन बाय फोर ऐसे ही है। अब अगर लैपलास अगर आप ले रहे हो तो थ्री तो ऐसे ही रहेगा, साइन टी का लैपलास क्या आएगा, मैंने बोला था सिस्टम किसके ऊपर भारी है, अविनाश के ऊपर, तो अविनाश का ए मतलब यहाँ पे ए कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस स्क्वायर प्लस ए, यहाँ पे अगर आप देखोगे टी के आगे कुछ नहीं तो वन आएगा। यहाँ पे अगर आप सॉल्व करोगे तो ए का वैल्यू कितना है दोस्तों थ्री है, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस स्क्वायर प्लस यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब यहाँ पे थ्री स्क्वायर मतलब दोस्तों कितना आएगा नाइन। तो देखो ये पूरा का पूरा आपने पार्ट लिख दिया, इसको और अच्छे से लिखना है तो ऐसे आप लिख सकते हो। देखो ये थ्री वन ज़ा थ्री आएगा दोस्तों, ये नीचे फोर ऐसे ही आएगा, और साथ में क्या आएगा दोस्तों एस स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे भी थ्री ऐसी है, ये फोर यहाँ नीचे आएगा, और यहाँ पे भी एस स्क्वायर प्लस नाइन। या चाहिए तो आप और अच्छे से लिखो, ऐसे नहीं लिखते हैं, चाहिए तो आप थ्री भी बाहर ले लो, तो ये थ्री बाय फोर हो जाएगा, ये one upon S square plus one, और ये भी one upon S square plus nine. अब ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट दोस्तों हमें क्या मिला, Laplace of sine cube T. अब Laplace of sine cube T मिला, पर एक्चुअल में हमें क्या निकालना है दोस्तों, e raise to four T. तो दोस्तों देखो इसके आगे क्या चाहिए, e raise to four T. तो देखो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे मैं क्या करूंगा दोस्तों, बाय फर्स्ट शिफ्टिंग थियरम। अब दोस्तों फर्स्ट शिफ्टिंग थियरम आप लिख लेना जो आपका है, चाहिए तो चलो लिख के दे रहा हूँ, Laplace of e raise to A T, यहाँ पे क्या था दोस्तों एफ ऑफ टी, तो यहाँ पे फाइनली आंसर क्या आएगा दोस्तों फाइव, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एस माइनस ए। देखो ये सेम फॉर्मूला है ना पीछे, ये देखो तो दोस्तों यहाँ पे सेम अगर मैं e raise to A t अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, देखो इसके अंदर जो मुझे चाहिए लैपलास ऑफ यहाँ पे साइन क्यूब टी है ना, उसके आगे अगर मैं e raise to four t ले रहा हूँ, जो मुझे फाइंड आउट करना है e raise to four t sine cube t अगर मैं ले रहा हूँ, तो दोस्तों आपको करना क्या है, करना कुछ नहीं है दोस्तों, बस जहां जहां पे आपको एस दिख रहा है वहां पे एस माइनस ए लिख देना है। तो देखो दोस्तों ये कैसे हो जाएगा, प्लीज ध्यान से देखना। ये देखो ये थ्री बाय फोर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन, ये एस की जगह पे क्या हो जाएगा दोस्तों एस माइनस ए का वैल्यू कितना है दोस्तों, ए का वैल्यू आपको यहाँ से मिलेगा, ए का वैल्यू यहाँ पे कितना है दोस्तों फोर है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एस माइनस फोर का स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा दोस्तों एस माइनस फोर का स्क्वायर प्लस नाइन। अब आप इसे एक्सपांड करके आप अपने आंसर्स को लिख सकते हो। अब एक्सपांड वाला पार्ट है, अगर आपको नहीं आ रहा है एक्सपांशन तो मेरे वीडियोस में जाके फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम का वीडियोस है, उसमें दो मिनट टाइम देके देख लो, आपको पता चल जाएगा। बट यहाँ तक ही रखोगे तो भी चलेगा। अब चलते हैं दोस्तों आगे नेक्स्ट पार्ट की ओर, नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों चलते हैं अब आगे वाले पार्ट की ओर। अब देखो आगे वाले पार्ट में जैसे ही आपका फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम हो जा रहा है, उसके बाद आपको effect of multiplication by t पे आना चाहिए, जो मैंने यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है। अगर आपने मेरा ब्रीफ वीडियो देखा होगा तो आपका रिवीजन करने में बहुत ईजी है। देखो ये बेसिक डेफिनेशन तो सभी को पता है, पर अगर समझो effect of multiplication by t ले रहे हैं, तो अगर समझो हमने टी रेस टू एन से अगर हमने मल्टीप्लाई किया तो टी रेस टू एन मतलब यहाँ पे टी रेस टू टू हो सकता है, टी रेस टू थ्री हो सकता है, जो भी हो सकता है। तो ये आपको याद रखना है। देखो यहाँ पे बहुत ईजी है, minus one raise to n, यहाँ पे अगर समझो टू है तो यहाँ पे भी टू आएगा, अगर यहाँ थ्री है तो यहाँ पे थ्री आएगा। यहाँ पे दोस्तों डेरिवेटिव है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, और यहाँ पे जो भी लिखा होगा, यहाँ पे जितना भी होगा, टी स्क्वायर होगा तो यहाँ पे आप डबल डेरिवेटिव लोगे, अगर टी होगा तो वहाँ पे सिंगल डेरिवेटिव लोगे, मोस्टली डबल सिंगल डेरिवेटिव तक ही रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा। और यहाँ पे फाइव एस है, फाइव एस मतलब सबसे पहले आप अपने आंसर्स को एस के फॉर्म में निकाल दो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक सम मैंने लिया है, ये सब मैं पहले से ही सॉल्व है तो मैं डायरेक्ट एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, उतना टाइम आपका बचेगा। देखो ये दोस्तों यहाँ पे हमें फाइंड द LAPLACE transform, देखो ये आपको कैसे समझेगा कि ये effect of multiplication by t वाला सम है, तो देखो आपको आगे टी मल्टीप्लाई दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको लैपलास फॉर्म में मैंने ले लिया। अब दोस्तों देखो कॉस एच, मैंने सबसे पहले आपको फाइव एस निकालना होगा, तो आप पीछे से पहले आओ, आगे से नहीं सॉल्व करना है। कॉस एच टू टी का आपको फॉर्मूला ऑलरेडी पता है, देखो कॉस एच एक्स का फॉर्मूला मैंने ऑलरेडी आपको दिया है, e raise to x plus e raise to minus x upon two. अब देखो दोस्तों यहाँ पे टू टी है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू टी आ जाएगा। अब देखो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये वाला पार्ट पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे, टी नहीं लेंगे। देखो पूरा का पूरा पार्ट लिया मैंने, इसका देखो फॉर्मूला यहाँ पे लिखा, और e raise to minus t है वो अंदर मल्टीप्लाई करूंगा, तो देखो ये टू है, वन बाय टू हमने बाहर ले लिया। अब e raise to minus t और e raise to two t को देखो मैंने यहाँ पे सॉल्व किया तो ऊपर वाला टर्म जो है प्लस हो जाएगा, तो फाइनली आंसर टी आया। वैसे e raise to minus t और e raise to minus two t को भी हमने प्लस किया, देखो minus minus plus minus three t आया, तो हमने फाइनली इसे सॉल्व किया। अब सॉल्व करने का देखो वन बाय टू ऐसे ही है। अब Laplace of e raise to t, e raise to t का आंसर क्या आएगा, one upon s minus t के आगे कुछ नहीं है तो वन है तो माइनस वन।
और दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, e raise to minus three t है तो क्या आएगा वन अपॉन, यहाँ पे माइनस थ्री है तो एस प्लस थ्री आएगा। तो ये तो आपको बेसिक पता है। अब आपने इसे पूरा का पूरा सॉल्व कर लिया दोस्तों। देखो ये पूरा का पूरा one upon two s minus one s plus three, ये पूरा का पूरा पार्ट लिखा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, टी से मल्टीप्लाई करना है। देखो मैंने यहाँ पे टी से मल्टीप्लाई किया, आपने देखा कि टी के पावर में क्या है दोस्तों, वन है। अब टी के पावर में वन है तो फॉर्मूला मैं अप्लाई करूंगा माइनस वन, याद है minus one raise to n, तो एन पे मैंने क्या लिखा, वन लिखा, क्योंकि यहाँ पे क्या था, टी था। अगर टी स्क्वायर होता तो यहाँ पे मैं क्या लिखता, टू लिखता। अब यहाँ पे डी बाई डी एस आया, अगर यहाँ पे टू होता तो डबल डेरिवेटिव लेता, पर अब सिंगल डेरिवेटिव है। और दोस्तों ये पूरे पार्ट का, ये आपका क्यू एस है तो पूरे पार्ट का हमें क्या करना है, डेरिवेटिव लेना है। अब देखो डेरिवेटिव लेना कितना ईजी है दोस्तों, देखो मैं आपको बता रहा हूँ, कांस्टेंट टर्म हम डेरिवेटिव में बाहर ले लेते हैं। अब इस पार्ट का डेरिवेटिव लेना है तो देखो मैंने यहाँ पे बताया कि वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा दोस्तों, minus one upon x square. तो देखो वन अपॉन एस का डेरिवेटिव क्या आएगा, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है minus one upon s square, मतलब जो नीचे दिया है उसी को स्क्वायर फॉर्म में लिख दिया है। यहाँ पे भी जो है देखो उसी को स्क्वायर फॉर्म में लिख दिया है, पर नीचे रूल वाइज एस आना चाहिए, बैड फंक्शन आया तो अगर आप इसका डेरिवेटिव निकालते हो तो फिर से वन ही आता है, तो इसलिए कोई टेंशन नहीं है। और ये पूरा का पूरा देखो ये जो माइनस वाला पार्ट है दोस्तों, देखो ये चाहिए तो आप माइनस अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो माइनस माइनस ये दोनों अंदर प्लस भी हो सकते हैं, या आप इतना भी आंसर रख सकते हो। तो बहुत ही सिंपल तरीके से ये पूरा का पूरा पार्ट हमने कवर किया। अब दोस्तों इसके बाद लास्ट आपका पार्ट है, देखता हूँ कि अगर यहाँ पे हाँ effect of division by t, ये वाला जो पार्ट है बहुत ही इजी पार्ट है, इसे भी अगर आप चाहो तो चार से पाँच मिनट में मैं बता दे रहा हूँ। देखो ये तो आपका बेसिक डेफिनेशन है। अगर कभी वन बाई टी से अगर आपको मल्टीप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, देखो वन बाई टी मतलब टी क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा इफेक्ट बाय, यहाँ क्या आएगा डिवीजन बाय टी। ये चार चीजें अगर आपको पता है ना तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है दोस्तों। देखो अगर ऐसा आ रहा है कभी भी टी से डिवाइड हो रहा है तो आपको फाई ऑफ एस को इंटीग्रेशन के फॉर्म में कन्वर्ट कर देना, और इंटीग्रेशन का लिमिट क्या होगा दोस्तों, एस टू इन्फिनिटी। अब देखो इससे रिलेटेड मैं एक एग्जांपल आपको दिखा देना चाहता हूँ। इससे रिलेटेड दोस्तों एक एग्जाम्पल है, ये वाला एग्जाम्पल। ये एग्जाम्पल मैं आपको अगर दिखा दूँ तो आपका काम हो जाएगा। और अगर इतनी चीज़ें अगर आपको पता है, अगर आप लास्ट टाइम पे हो तो वन शॉट वीडियो मैंने बोला ना, इसमें मैंने हर टॉपिक्स कवर किया है। आप अगर बोलोगे हाँ सेकंड शिफ्टिंग थ्योरम जो बाकी है वो मैं एक अलग से बना के बता दूंगा, क्योंकि वो इस पे पीडीएफ में इस यहाँ पे बना नहीं था, नहीं तो वो भी बता दूंगा। पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें है मैंने सब कवर किया। देखो ये हमारा है क्वेश्चन, देखो वन बाई टी से यहाँ पे टी डिवाइड में है, तो हम क्या करेंगे लैपलास निकालेंगे। और मैंने आपको क्या बोला, सबसे पहले आपको वन बाई टी या टी आपको नहीं लेना है, सबसे पहले आपको बचे हुए पार्ट का लैपलास निकालना। देखो अब मैंने इसका लैपलास निकाला, वन का लैपलास हमें पता है वन बाय एस है, कॉस टी का लैपलास पता है हमें s upon s square plus one है। अब मैं यहाँ पे effect by division by t लूंगा, टी से मैंने डिवाइड किया। अब मुझे पता है कि जब भी मैं डिवीजन करता हूँ तो रिमेनिंग पार्ट जो भी मेरा फाई एस है वो इंटीग्रेशन में आ जाएगा। इंटीग्रेशन क्या आएगा, एस टू इन्फिनिटी। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, देखो सेम जो पार्ट है वो मैंने यहाँ पे लिखा है। अब पूरा का पूरा पार्ट हमने ये लिखा है, देखो ये पूरा का पूरा पार्ट लिखा है। फिर यहाँ पे मैंने इंटीग्रेशन लेते टाइम ये मैंने काम किया तो बाद में बता रहा हूँ। देखो अब मैं वन अपॉन एस का इंटीग्रेशन क्या आएगा, वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या आता है लॉग एक्स, तो वैसे यहाँ पे क्या है दोस्तों लॉग एक्स। ये टू बाय टू आप मत देखो, पहले ये देखो लॉग एस, बाद में दोस्तों देखो एस है, देखो आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, एस है, एस स्क्वायर प्लस वन है। तो हमने एक कोरोलरी पढ़ा है कि अगर कभी भी कोई भी फंक्शन है अगर उसका ऊपर डेरिवेटिव है तो हम डायरेक्ट लॉग ऑफ फंक्शन लिख सकते हैं। जैसे ये देखो ये एफ डैश एक्स है और नीचे फंक्शन है, जैसे ये फंक्शन है ऊपर उसका डेरिवेटिव, तो हम डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ फंक्शन लिख सकते हैं। ये आपको याद रखना है। तो देखो ये फंक्शन है, ऊपर उसका डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव है क्या, एस स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा, टू एस आएगा, तो ऊपर एस है, तो इसलिए मैंने क्या किया टू से मल्टीप्लाई किया तो टू एस हो गया और वन बाय टू से बैलेंस किया। भाई मेरा तो राज है नहीं, तो मुझे यहाँ पे वन बाय टू से बैलेंस भी करना होगा। अब अगर आप देखोगे ये वाले पार्ट का ऊपर डेरिवेटिव आपको दिख रहा है, तो आप डायरेक्ट इसका आंसर लॉग ऑफ ये वाला पार्ट लिख सकते हो। तो देखो ये वन बाय टू लिखा, लॉग ऑफ ये वाला पार्ट लिखा। अब आप बोलोगे सर यहाँ पे टू बाय टू कैसे आया? दोस्तों मुझे कॉमन लेना है इसलिए मैंने यहाँ पे टू लिया, नीचे टू से बैलेंस किया। अब यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, वन बाय टू बाहर ले रहा हूँ, वन बाय टू बाहर लिया तो देखो नीचे के टू बाहर आ गया और ऊपर से वन वन बाहर आया, तो यहाँ का टू बचा रहा, लॉग एस बचा रहा, यहाँ पे log S square plus one बचा रहा। अब देखो ध्यान से दोस्तों, देखो ये टू है, लॉग के रूल के अकॉर्डिंग ये ऊपर आ जाएगा, तो देखो यहाँ पे आ गया और यहाँ पे भी हमने लिखा। अब देखो यहाँ पे इन्फिनिटी ऐसे, बस आपको क्या करना है, लिमिट पुट करना है, कुछ टेंशन नहीं लेना है। देखो देखो ये एक बार हम क्या करेंगे पता है, सबसे पहले अंदर हम रूल अप्लाई करेंगे। अगर कभी भी लॉग माइनस में है तो उसे मैं डिवाइड में लिखता हूँ, सिंगल लॉग लिख के मैं उसे डिवाइड फॉर्म में मैंने लिख दिया। देखो पहले ये लिखा, फिर ये वाला पार्ट लिखा और सिंगल लॉग लिखा। अब देखो एक बार मैं इन्फिनिटी पुट करूंगा, इन्फिनिटी पुट करने का आंसर जीरो आएगा, हमेशा समझना है। देखो इसलिए यहाँ पे आंसर जीरो है। फिर एस पुट करूंगा वो सेम टू सेम रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे जीरो माइनस जीरो तो अब लिखूंगा नहीं, माइनस वाले फॉर्म में। अब ये माइनस अगर मुझे गायब करना है तो ये वाले पार्ट को उल्टा कर दूंगा, तो देखो एस स्क्वायर प्लस वन ऊपर आ गया, नीचे एस स्क्वायर आ गया, हो गया। इससे ज़्यादा दोस्तों लैप्लास में कुछ नहीं है। अब मैंने ए टू जेड पार्ट कितने मिनट में कवर कराया दोस्तों, ट्वेंटी मिनट्स में। तो एक कमेंट तो मेरे लिए होना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि ऐसे ही मैं रिमेनिंग टॉपिक्स को भी फटाफट फटाफट कवर करा के आपको दूं, इनवर्स ऑफ लैप्लास चाहिए, फोरियर चाहिए, स्टैटिस्टिक्स चाहिए, हाँ ऐसे आपको जो भी पार्ट चाहिए, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल चाहिए, प्लीज़ आप नीचे कमेंट करना, बहुत ही हेल्प होगा। जितनी चीज़ें मैंने कराया है उसके बाद आप देखो कोई भी सम सॉल्व करोगे ना आपको चीज़ें समझ में आएगी। अगर आपके पास टाइम कम है, अगर आपके पास टाइम है तो आप ये रिवीजन के तौर पे ले सकते हो। इसके पहले आपको टोटल लैप्लास के सिक्स वीडियोस है वो देखने चाहिए, देन आप इसे सॉल्व करोगे तो बहुत अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।